तो दोस्तों, इंडिया में पिकअप TRUCKS को local business, fruits and vegetables, courier and logistics, e commerce जैसे एप्लीकेशंस में सर्वाधिक उपयोग में लाया जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ 2022 में इंडिया के top 5 pickup trucks के बारे में एक वीडियो। यहाँ पर आने वाली हर पिकअप अपने आप में बेहतरीन है। अगर आप भी नई पिकअप लेने की सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो में अंत तक बने रहिए, जिससे कि आपको इन पिकअप TRUCKS के बारे में एग्जैक्ट जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर पाँच पिकअप ट्रक की, जो tata intra v30 है। इस पिकअप में आपको काफ़ी पावरफुल इंजन एक हज़ार चार सौ छियानवे सीसी का डीजल इंजन लगाकर दिया जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर बावन किलोवाट की और मैक्सिमम टॉर्क 140 न्यूटन मीटर का रहता है। आगे हम बात करेंगे इस पिकअप की वेट एंड डायमेंशंस की, तो इसका ग्रॉस व्हीकल वेट दो हज़ार पाँच सौ पैंसठ के जी का और पेलोड में यह पिकअप आपको 1300 केजी के पेलोड के साथ मिलेगी। बात इसकी लोड बॉडी की लंबाई और चौड़ाई की करें तो लोड बॉडी की लंबाई आपको 2690 mm की मिलेगी और चौड़ाई में 1607 mm की चौड़ाई इस लोड बॉडी की आपको देखने को मिलती है। वहीं 35 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ यह पिकअप आपको मिलेगी और माइलेज में 17.6 के एम पी एल का माइलेज इस मिनी ट्रक में आपको मिलने वाला है। अंत में बात प्राइस की करेंगे तो 7.30 लाख से 7.62 लाख के एक्स शोरूम प्राइस में यह पिकअप ट्रक आपको मिलने वाली है। यहाँ पर नंबर चार में isuzu d max pickup truck आती है। कंपनी इस पिकअप ट्रक को 7.84 लाख से 8.38 लाख तक की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत में देती है। इस पिकअप ट्रक में आपको दो हज़ार चार सौ निन्यानवे सीसी के डिस्प्लेसमेंट का इंजन मिलता है। इसकी मैक्सिमम पावर अट्ठावन किलोवाट की और मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर आपको एक सौ छिहत्तर न्यूटन मीटर का देखने को मिलता है। बात फ्यूल टैंक की करें तो पचपन लीटर की कैपेसिटी का फ्यूल टैंक इस मिनी ट्रक में आपको देखने को मिलेगा। आगे बात करें इस पिकअप के माइलेज की, तो यह पिकअप आपको लगभग चौदह दशमलव चार किलोमीटर पर लीटर के माइलेज के साथ मिलेगा। बात ग्रॉस व्हीकल वेट की करें तो दो हज़ार नौ सौ नब्बे के जी और तीन हज़ार चार सौ नब्बे के जी के दो ग्रॉस व्हीकल वेट ऑप्शंस के साथ यह पिकअप ट्रक आपको मिलती है, जिसमें आपको दो पेलोड ऑप्शंस 1.2 टन और 1.7 टन के मिलेंगे। आगे बात लोड बॉडी डायमेंशंस की करें तो लोड बॉडी की लंबाई आपको दो हज़ार चार सौ चालीस एम एम, चौड़ाई एक हज़ार सात सौ पच्चीस एम एम और ऊंचाई पाँच सौ दस एम एम की मिलेगी, जो कि शानदार वजन लेकर जाने में एक सक्षम लोड बॉडी रहती है। इस लोड बॉडी को आप अपने एप्लीकेशंस के अनुसार बिल्ड करवा सकते हैं। बात नंबर तीन पिकअप की करें तो अशोक लीलैंड bada dosth यहाँ पर नंबर तीन पर आती है। नंबर तीन पर आने वाली यह पिकअप आपको i3 और i4 दो वेरिएंट्स में मिलती है, जहां अशोक लीलैंड bada dosth i3 आपको दो हज़ार नौ सौ नब्बे के जी के ग्रॉस व्हीकल वेट और एक हज़ार चार सौ के जी के पेलोड के साथ मिलेगा। वहीं i4 वेरिएंट्स में आपको तीन हज़ार चार सौ के जी का ग्रॉस व्हीकल वेट और एक हज़ार आठ सौ के जी तक का मैक्सिमम पेलोड देखने को मिलता है। बात इसके इंजन की करें तो यहाँ पर आपको एक हज़ार चार सौ अठहत्तर सीसी के डिस्प्लेसमेंट का इंजन देखने को मिलता है, जिसकी मैक्सिमम पावर 59.6 किलोवाट की देखने को मिलेगी।
और वहीं मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो 190 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क इस पिकअप ट्रक में आपको देखने को मिलता है। बात फ्यूल टैंक कैपेसिटी की करेंगे तो 50 लीटर की कैपेसिटी का फ्यूल टैंक यहाँ पर आपको मिलेगा। ये तो था bada dosth i4 का फ्यूल टैंक, वहीं bada dost i3 में आपको 40 लीटर की कैपेसिटी का फ्यूल टैंक मिलेगा। और माइलेज की बात करें तो लगभग 16 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज इस मिनी ट्रक में आपको देखने को मिलता है। वहीं बात इस मिनी ट्रक के लोड बॉडी डायमेंशंस की करें तो अशोक लीलैंड bada dost i3 की लोड बॉडी की लंबाई आपको 9.5 फीट, चौड़ाई 5.9 फीट और ऊंचाई 1.5 फीट की मिलती है। वहीं bada dost i4 में आपको 9.8 फीट की लंबाई, 5.9 फीट की चौड़ाई और 1.7 फीट की ऊंचाई इस लोड बॉडी में आपको देखने को मिलेगी। वहीं अंत में बात करें इसके एक्स शोरूम प्राइस की तो 8.05 लाख से शुरू होने वाली एक्स शोरूम कीमतों में यह मिनी ट्रक आपको मिलेगा। नंबर दो पर आती है tata yodha पिकअप। भारत और नेपाल सहित कई अन्य देशों में अत्यधिक पसंदीदा पिकअप ट्रक है, जो कि आपको 2.2 लीटर के इंजन के साथ मिलती है। इसकी मैक्सिमम पावर की बात करें तो 73.6 किलोवाट की मैक्सिमम पावर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और 250 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क इस पिकअप ट्रक में आपको देखने को मिलता है। तीन पेलोड ऑप्शंस के साथ 1700 केजी, 1500 केजी और 1200 केजी के पेलोड ऑप्शंस में यह पिकअप आपको देखने को मिलती है। वहीं बात करेंगे लोड बॉडी डायमेंशंस की तो लोड बॉडी की लंबाई आपको 2650 mm यानी कि 8.7 फीट की मिलेगी और चौड़ाई 6 फीट की यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। वहीं 1200 केजी पेलोड ऑप्शन में यहाँ पर आपको 5.9 फीट की चौड़ाई लोड बॉडी में आपको देखने को मिलती है। लंबाई यहाँ पर सेम ही रहती है, तो यहाँ पर आपको लंबाई में कोई अंतर देखने को नहीं मिलता, चौड़ाई में आपको जरा सा अंतर देखने को मिलता है। बात फ्यूल टैंक कैपेसिटी की करेंगे तो 45 लीटर की कैपेसिटी का फ्यूल टैंक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जिसमें लगभग 13 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज इस मिनी ट्रक में आपको देखने को मिलता है। अंत में बात करें इस पिकअप ट्रक के प्राइस की तो यह पिकअप ट्रक आपको लगभग 8.64 लाख तक के एक्स शोरूम कीमतों में मिलने वाला है। अब आते हैं नंबर वन पिकअप ट्रक की, तो यहाँ पर आपको भारत के पहाड़ी और मैदानी क्षेत्रों में सर्वाधिक पसंद किया जाने वाला महिंद्रा का बोलेरो पिकअप आता है, जिसमें आपको बहुत सारी खूबियाँ तो मिलती ही हैं, साथ ही बहुत से शानदार टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के साथ यह पिकअप आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले हम बात करें इस पिकअप ट्रक के इंजन की, तो यहाँ पर आपको 2523 सीसी के डिस्प्लेसमेंट का इंजन मिलता है, जिसकी मैक्सिमम पावर 56 किलोवाट की मिलती है और मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर आपको 200 न्यूटन मीटर का देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको महिंद्रा की तरफ से काफ़ी पावरफुल इंजन लगाकर दिया जाता है। यह पिकअप ट्रक आपको एक्स्ट्रा लॉन्ग और एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग दो वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा, जहां एक्स्ट्रा लॉन्ग आपको 1.25 टन और 1.7 टन के मैक्सिमम पेलोड के साथ मिलता है। वहीं एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग में आपको 1.3 टन और 1.5 टन का पेलोड देखने को मिलेगा। आगे बात लोड बॉडी की करें तो mahindra bolero एक्स्ट्रा लॉन्ग में आपको दो हज़ार सात सौ पैंसठ एम एम लंबी, एक हज़ार सात सौ एम एम चौड़ी और 650 एम एम ऊंची लोड बॉडी मिलती है। वहीं mahindra bolero एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग में आपको 2540 एम एम लंबी, 1700 एम एम चौड़ी और 650 एम एम ऊंची लोड बॉडी देखने को मिलती है।
जिनकी चौड़ाई और ऊंचाई में आपको कोई अंतर देखने को नहीं मिलता। चौड़ाई और ऊंचाई आपको सेम मिलती है, लंबाई में जरा सा अंतर देखने को मिलेगा। वहीं बात करें फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तो mahindra bolero एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग में आपको 1.25 टन और 1.7 टन में 60 लीटर की कैपेसिटी का फ्यूल टैंक मिलेगा। वहीं mahindra bolero एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग में आपको 1.3 टन और 1.5 टन में सत्तावन लीटर की कैपेसिटी के फ्यूल टैंक मिलेंगे। वहीं बात करें इस पिकअप ट्रक के माइलेज की तो यह पिकअप ट्रक आपको लगभग 13 किलोमीटर पर लीटर के माइलेज के साथ मिलने वाला है। अंत में बात करेंगे प्राइस की तो mahindra bolero pickup आपको 8.65 लाख तक के एक्स शोरूम प्राइस में मिलेगा। यहाँ पर प्राइस में अंतर हो सकता है, अलग-अलग शहरों अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग कीमतें हो सकती हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इनके नज़दीकी शोरूम अथवा नज़दीकी डीलरशिप पर विजिट कर लीजिए, जिससे कि आपको इनके कीमतों के बारे में एग्जैक्ट जानकारी मिल सके। तो ये थे इंडिया के top 5 pickup trucks. उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।